अगर आप भी टेंथ क्लास में हैं और इंग्लिश का एग्ज़ाम है, लेकिन डर लग रहा है कि किस तरीके से पेपर आएगा और मैंने बुक में से कुछ भी नहीं पढ़ा है और मैं कैसे पास हो सकता हूँ या हो सकती हूँ, ठीक है, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं टी एच CLASSES। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इंग्लिश 202 यानी टेंथ क्लास वाले बच्चों के लिए इंग्लिश का जो पेपर है वो आपको किस तरीके से सॉल्व करना है। अगर आपने बुक नहीं पढ़ी है तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ ग्रामर पोर्शन से भी पास हो सकते हैं, ठीक है। तो वो ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप ग्रामर पोर्शन से आराम से पास हो सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स नहीं किए हैं सो प्लीज़ टेंशन मत लीजिएगा, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। और इस वीडियो का यही पर्पस रहने वाला है कि आप कैसे ना कैसे करके अपने पासिंग मार्क्स अपने पेपर में लेकर आ जाएं, ठीक है। सो यहाँ पर मैं आपको जो है ये प्रीवियस ईयर का question paper दिखा रही हूँ। इसी टाइप के आपके question paper में क्वेश्चंस फ्रेम होने वाले हैं। सो सबसे पहले आपको इस तरीके से ये question paper दिखाई देगा, जहाँ पर ऊपर सबसे ऊपर आपको इंग्लिश 202 दिख रहा है, कोड नंबर है, सेट है ये set A B C D, तो आपके चार सेट होते हैं। यहाँ पर day and date of examination है, सिग्नेचर्स आएंगे दो जो आपके टीचर्स हैं, कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं जैसे रोल नंबर वगैरह आपको अपने शीट पर लिखना है, आंसर शीट पर, ठीक है। आपके यहाँ पर, अ, जो है, अ, चार सेट में ये क्वेश्चन होंगे। पहले आपका सेक्शन ए होगा, सेक्शन बी, सेक्शन सी और सेक्शन डी, ठीक है। तो चार सेक्शंस में ये होने वाले हैं। जो आपका पेपर कोड दिया है वो आपको आंसर बुक पे ज़रूर लिखना है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारे मेन पेपर को। तो ये आपका मेन पेपर है। सेक्शन ए आपका रीडिंग सेक्शन होने वाला है, सेक्शन बी आपका राइटिंग सेक्शन है, सेक्शन सी में आपका ग्रामर पोर्शन आएगा और सेक्शन डी में आपका लिटरेचर यानी कि बुक में से आएगा, ठीक है। तो सेक्शन ए आप देख लीजिए किस तरीके से करना है। रीडिंग सेक्शन है, इसका मतलब आपको अच्छे से पढ़ना है इसमें। ये पूरा टोटल पंद्रह मार्क्स का है। दो क्वेश्चन दिए जाएंगे, एक आठ नंबर का है और सेकंड क्वेश्चन आपका सात नंबर का होने वाला है। टोटल पंद्रह का हो जाएगा। तो यहाँ पर एक दीजिए, देखिए क्या करना है आपको। यहाँ पर एक पैसेज आपसे बोला गया है, ठीक है। इस पैसेज को आपको पूरा पढ़ना है। पैसेज को पढ़ के कुछ क्वेश्चंस नीचे दिए जाएंगे, उनसे आपको आंसर निकालना है उन क्वेश्चंस का इस पैसेज के अंदर से। बहुत आसान है, कुछ नहीं करना। सिर्फ सबसे पहले बच्चे गलती क्या करते हैं कि वो पैसेज को पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। आपको ये नहीं करना, आपको अपने सबसे पहले क्वेश्चंस की तरफ जाना है और क्वेश्चंस को पढ़ना है। तो हमारा ये जो पैसेज है ये यहाँ ख़त्म हो रहा है। क्यों, कैसे पता चला? आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो ये जो क्वेश्चंस हैं इनके हमें आंसर करने हैं, ठीक है। पैसेज यहाँ ख़त्म हो रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या है, how did the conductor help the lady get off the bus. यानी कि कंडक्टर ने जो औरत थी उसको बस से उतरने में कैसे सहायता की। दो नंबर में क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हम ऊपर ढूंढने की कोशिश करेंगे फिर, ठीक है। इस तरीके से आपको करना है।
तो ये देखिए, one day I was travelling on a local bus. एक दिन मैं लोकल बस में यात्रा कर रहा था। A lady who seemed to be from a remote village got on the bus with three young children and lots of luggage. एक औरत जो किसी गांव के क्षेत्र से लग रही थी वो बस में चढ़ी, उसके साथ उसके तीन बच्चे और बहुत सारा लगेज यानी सामान था। Sure enough she was new to the city. मैं बहुत ज़्यादा श्योर था कि वो इस शहर में नई थी। She looked confused and worried. वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड लग रही थी और परेशान, चिंतित भी लग रही थी। She did not know where exactly her bus stop was. उसको नहीं पता था कि उसका बस स्टॉप कहाँ है। She was so anxious that at every stop she got up to check whether that was her bus stop. मतलब वो इतनी चिंतित थी, इतनी एंक्शियस थी कि वो हर स्टॉप पे उठकर देखती थी कि कहीं ये उसका बस स्टॉप तो नहीं है। The bus conductor at every stop told her, I will tell you when you your stop arrives, don't worry. तो बस कंडक्टर ने आ, उसको हर स्टॉप पे कहा कि जब भी आपका स्टॉप आएगा मैं आपको आ, बता दूंगा और आप चिंता मत कीजिए। बस केप्ट रनिंग, बस जो थी वो चल रही थी। People were getting on and off the bus, और जो लोग थे वो आ जा रहे थे, चढ़ उतर रहे थे। The lady was not comfortable with the words of the conductor. और जो लेडी थी, जो औरत थी, वो कंडक्टर ने जो वर्ड्स कहे थे उससे कंफर्टेबल नहीं थी। So the so she desperately tried to look out of the crowded bus to check if her station has arrived. तो वो इस वजह से डेस्परेटली देख रही थी कि कहीं उसका स्टेशन आ तो नहीं गया। Finally the bus reached her bus stop. Finally जो बस स्टॉप था उसका वो आ गया। The conductor called her respectfully and helped her get off the bus by lifting her children and luggage one by one. The lady shouting at her children, don't go to the road. देखिए यहाँ पर हमें अपना आंसर मिल गया। कंडक्टर ने कैसे उसकी हेल्प करी? कंडक्टर ने उसको रिस्पेक्टफुली बुलाया, उसके बाद उसके जो है सामान को और उसके बच्चों को एक एक करके बस में से उतारा और उसकी इस तरीके से हेल्प करी। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मिल गया। सेकंड क्वेश्चन फिर हम पढ़ेंगे और उसका आंसर इसी तरीके से ढूंढेंगे। सो सेकंड क्वेश्चन है, why did tears start flowing down the conductor's cheeks. तो जो कंडक्टर था उसकी आंखों में से आंसू क्यों बह रहे थे? एक मार्क में ये क्वेश्चन है। आगे देखिए इसमें यही मिल जाएगा हमें। And the bus moved on and so did I. I was really moved by the attitude of the conductor. So जो बस थी वो भी आगे चली गई और मैं भी वहाँ से उतर गया और मुझे जो कंडक्टर का एटीट्यूड था उसने बहुत ही ज़्यादा एक तरह से उत्साहित किया। As I was close to the main door I call the conductor and said you are really a good conductor. तो मैं जब कंडक्टर के पास पहुँचा मेन डोर पे तो मैंने उसे कंडक्टर को कहा कि तुम सच में एक बहुत अच्छे कंडक्टर हो। वो कंफ्यूज्ड लग रहा था और उसने मुझसे कहा brother will you please repeat your words, भाई तुम क्या अपने शब्दों को दोबारा रिपीट करोगे। When I repeated tear started flowing down from his cheeks. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए when I repeated tear started flowing down his cheeks, क्यों फ्लो डाउन हुए बच्चे यहीं पर कंफ्यूज होंगे। उसने अपने हैंड्स फोल्ड किए और उसने कहा I have been doing like this for the past thirty years, nobody has complimented till now. ठीक है, मैं ये सारी चीज़ें जो हैं पिछले तीस साल से कर रहा हूँ लेकिन किसी ने भी उसे अब तक कॉम्प्लीमेंट नहीं किया था। ओ now I am happy, हाँ I am today. तो इसका आंसर हो जाएगा कि he have been doing like this for the past thirty years, nobody has complimented him till now. और जब उसको कॉम्प्लीमेंट किया गया, यहाँ से यहाँ तक इसका पूरा आंसर आप लिख देंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपका कुछ इस तरीके से आता है कि ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है एक मार्क में, मतलब यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है why was the lady confused and worried. जो लेडी थी वो कंफ्यूज्ड और वरिड क्यों लग रही थी, चिंतित क्यों लग रही थी। तो यहाँ पर आपसे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से सही ऑप्शन को आपको चूज़ करके लिखना है। ठीक है, सबसे पहला ऑप्शन है she was not able to take care of her luggage, कि वो अपने सामान के ध्यान नहीं रख पा रही थी, ये तो नहीं था, है ना। Her children were constantly troubling her, उसके बच्चे उसे परेशान कर रहे थे, ऐसा भी नहीं था। She did not know where exactly her bus stop was, उसको नहीं पता था कि उसका बस स्टॉप कहाँ पर है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, या फिर the conductor was very curt and rude, ये भी नहीं था, कंडक्टर बिल्कुल भी उससे रूड नहीं था, है ना। तो इस तरीके से आपको आंसर निकालने हैं। ठीक है, नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन भी इसी तरीके से आपको करना है। नेक्स्ट ये वाला जो क्वेश्चन है कंप्लीट द स्टेटमेंट्स, जैसे कि we do not require to do a big service to dash, तो यहाँ पर ये दो नंबर में है, इसको हम क्या करेंगे, इसी में से ढूंढना है हमें ये पैसेज में, जहाँ पर भी हमें ये पैसेज में लाइन दिख रही है। देखिए ये रही वो line, we do not require to do big service to, उसके बाद ये जो लाइन है ना क्रिएट हैप्पीनेस अराउंड अस, यहाँ पर जहाँ पर भी पॉइंट आ रहा है वहाँ पर आपको रुक जाना है और इतनी लाइन को यहाँ से उठाकर इसमें आपको लिख देना है। ठीक है, इसी तरीके से ये वाली जो लाइन है, इसका जो ब्लैंक स्पेस है वो हमें ऊपर वाले पैराग्राफ में ढूंढना है। ठीक है, क्या लाइन है, a simple compliment can give so dash to the receiver. तो ऊपर देखते हैं, ये रहा, a simple compliment of mine created so joy in him. उसके बाद इसका आंसर हो जाएगा कि जो सिंपल कॉम्प्लीमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा जॉय देता है किसी एक के लिए। तो a simple compliment can give so joy in to the receiver, ठीक है। Next question, find words in the passage that means the same as. हमें पैसेज में वो वर्ड ढूँढने हैं जो कि इनके सेम हो, ठीक है। पैरा फोर में हमें प्रेज्ड समबडी, प्रेज का मतलब होता है किसी की तारीफ़ करना, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है प्रेज समबडी यानी किसी की तारीफ़ करना, इसका सेम वर्ड क्या हो सकता है हमें पैरा फोर में ढूंढना है। तो पैरा फोर ये रहा। अभी हमने देखा कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट का भी सेम मतलब होता है किसी की तारीफ़ करना और प्रेज का भी सेम मतलब है, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फार अवे या डिस्टेंट, जो दूर है उसका आप पैरा वन में निकालेंगे आंसर। अब फटाफट हम सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन भी कुछ इसी तरीके का आएगा। यहाँ पर आपको पैसेज दिया गया है, सात नंबर में एक क्वेश्चन है। पूरे पैसेज को आपको पहले पढ़ने से आपको पहले ये वाले क्वेश्चन पढ़ लेने हैं जो इसके क्वेश्चन आपसे बोले गए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन अगर आप पढ़ लेंगे आराम से, उसके बाद आपको ये पैसेज में जाना है और आंसर ढूँढने हैं। आई होप आपको क्लियर है। फर्स्ट मैंने आपको करके दिखा दिया है। सेक्शन बी की तरफ बढ़ते हैं। ये है राइटिंग सेक्शन। मार्क्स इसमें हैं पच्चीस, बहुत अच्छे स्कोरिंग मार्क्स हैं अगर आप करना चाहें तो। थर्ड क्वेश्चन है इसमें हमें यहाँ पर एक लेटर लिखना है। देखिए, loud loud speakers are played everybody in your every day in your locality on some pretext और दी अदर। तो आपकी जो लोकेलिटी, आपके जो एरिया है वहाँ पर लाउड स्पीकर्स बहुत ही ज़्यादा जो है बजाए जाते हैं हर दिन। तो आपको एक लेटर लिखना है पुलिस इंस्पेक्टर को, जो भी आपके लोकेलिटी का पुलिस इंस्पेक्टर है उसको कंप्लेन करनी है इस बारे में कि ये जो लाउड स्पीकर्स हैं वो ना बजाए जाएं। तो ये आपका एक कंप्लेनिंग लेटर हो जाएगा। इसका फॉर्मेट आपको देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे स्कोर कर सकते हैं। सात नंबर में है, फॉर्मेट समझ लीजिए। सबसे पहले आपको लिखना है सेंडर एड्रेस। सेंडर एड्रेस में आप यहाँ पर देखिए नहीं दिया हुआ है कि कौन लिख रहा है, किस नाम से लिख रहा है, तो आपको सेंडर एड्रेस जो है अपना कोई भी एड्रेस लिख देना है। उसके बाद आपको एक ब्लैंक स्पेस छोड़ना है, फिर डेट आप लिखेंगे। डेट लिखने के बाद आपको फिर ब्लैंक स्पेस छोड़ना है और यहाँ पर आप लिखेंगे फिर रिसीवर एड्रेस। रिसीवर एड्रेस का मतलब क्या है, पुलिस इंस्पेक्टर, ठीक है, पुलिस इंस्पेक्टर आप लिखेंगे। और उसके बाद जो भी आपके एरिया का नाम है, जैसे यहाँ पर आप लिख सकते हैं न्यू दिल्ली, ठीक है, जो भी आपकी लोकेलिटी है। उसके बाद आप लिखेंगे सब्जेक्ट, स्पेस छोड़ के सब्जेक्ट आप लिख देंगे कि यहाँ पर कंप्लेनिंग अगेंस्ट द Complaining against the nuisance of loud speakers, ठीक है, ये आपका सब्जेक्ट बन जाएगा। फिर आपका जो मेन कंटेंट है वो आएगा एंड देन लास्ट में थैंकिंग यू योर्स ओबीडियंटली, इस तरीके से आप लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक जो है ये है आपका रिपोर्ट राइटिंग के लिए। यहाँ पर एक एनजीओ है हेल्थ फॉर ऑल नाम से, जो कि ऑर्गेनाइज करवा रहा है health checkups camp in your area, ठीक है। यहाँ पर आपसे बोला गया है कि आप दीपक या दीपिका हैं, ठीक है। लड़के जो हैं वो दीपक नाम यूज़ करेंगे, लड़कियाँ दीपिका नाम यूज़ करेंगी और आप विज़िट करते हैं उस कैंप में एज अ जर्नलिस्ट, मतलब आप एक जर्नलिस्ट हैं यहाँ पर बता दिया गया है और आप तो उस कैंप में विज़िट कर रहे हैं। उस कैंप को आपने आ, आपने अपना हेल्थ चेकअप भी वहीं करवाया है और अब आपको एक रिपोर्ट लिखनी है सौ शब्दों में फॉर योर न्यूज़पेपर। जैसा उसने पहले बोल दिया था जर्नलिस्ट है तो न्यूज़पेपर में आपको एक रिपोर्ट लिखवानी है। Report on how the proper treatment of people of your area and nearby areas was done. Was done हमेशा बात याद रखिएगा, रिपोर्ट जो होगी वो हमेशा पास्ट में लिखी जाएगी, क्योंकि जो घटनाएँ हो चुकी हैं उसके बारे में हम रिपोर्ट लिखते हैं। कभी भी रिपोर्ट आपको फ्यूचर या प्रेजेंट टेंस में नहीं लिखनी है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। रिपोर्ट लिखने के लिए आपको एक बॉक्स बना लेना है, ठीक है। ऊपर सबसे ऊपर आपको टाइटल ज़रूर लिखना है, ठीक है। टाइटल क्या आ जाएगा, An N G O health for all organised health checkup camp, ठीक है। ये आपका टाइटल हो जाएगा इधर। और सारी बातें जो भी हैं, जैसे यहाँ पर सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाई गई थी, ब्लड प्रेशर वगैरह चेक किया, ब्लड शुगर टेस्ट हुआ, इसमें आधी से ज़्यादा बातें तो इसी में दी गई हैं। इस तरीके से सात नंबर की आप ये रिपोर्ट लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर आपको तीन सिचुएशन दी गई हैं जिसमें से आपको कोई एक सिचुएशन लेनी है और उसके बारे में पैराग्राफ लिखना है सौ शब्दों में। जैसे फर्स्ट सिचुएशन मैं आपको बताती हूँ, one sees child working as help. एक जो है मतलब एक बंदा किसी बच्चे को एक हेल्प के रूप में मतलब शॉप में या इंडस्ट्रीज़ में छोटे बच्चे को काम करते हुए देखता है। The rights of the child are abused specially in developing cities countries. तो जो डेवलपिंग कंट्रीज़ होती हैं, जो भी विकसित नहीं हुई हैं अच्छी तरह, वहाँ पर जो बच्चों के राइट्स अधिकार हैं वो बहुत ही ज़्यादा अब्यूज़ किए जाते हैं। Child labour can not be abolished unless there is free and compulsory education. Child labour को तब तक बंद नहीं किया जा सकता जब तक कि किसी कंट्री में बच्चों की एजुकेशन को फ्री और कंपलसरी ना कर दिया जाए। इसके बारे में आप क्या फ़ील करते हैं उसके बारे में आपको लिखना है। तो पूरा आप चाइल्ड लेबर के बारे में पैरा लिखना पड़ेगा आपको। चाइल्ड लेबर क्या होता है और ये कैसे हमारे देश में नुकसान पहुंचाती है ये चीज़ें, और इसके क्या क्या चैलेंजेस होते हैं आप लिख सकते हैं। चाइल्ड लेबर जो है वो वो बच्चे होते हैं जो चौदह साल से कम उम्र के बच्चे काम करते हैं, ठीक है, कहीं भी किसी भी शॉप पे या फिर उन बच्चों की समस्याएं क्या होती हैं, उनको बेच दिया जाता है फिज़िकल और उनके साथ हैरेसमेंट भी होता है, तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर आपको एक कन्वर्सेशन दी हुई है और ये कन्वर्सेशन अजीत और कल्याणी के बीच में है। यहाँ पर आपको क्या करना होता है कि एक मैसेज फॉर्मेट आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो ये कन्वर्सेशन क्या है, अजीत कहता है hello may I speak to Dev, क्या मैं देव से बात कर सकता हूँ, मैं उसका फ्रेंड अजीत बोल रहा हूँ। कल्याणी कहती है मेरा भाई अभी घर पर नहीं है, मैं उसकी बहन कल्याणी हूँ। तो अजीत बोलता है कि क्या प्लीज़ तुम उसे एक मैसेज दे दोगे। तो कल्याणी कहती है ऑफ कोर्स। अब यहाँ पर जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो है ये लाइन कि अजीत उसको क्या मैसेज देना चाहता है। अजीत ने कहा tell him that the old students school reunion is taking place on Friday the twenty fifth of this month at five P M in the Taj hotel, he has to come on the to the reunion, ठीक है। यहाँ पर उसने मैसेज क्या छोड़ा है कि उसको ये बता देना कि ओल्ड स्कूल स्टूडेंट्स की जो रियूनियन है वो पच्चीस तारीख को इस महीने की पाँच बजे ताज होटल में होने वाली है और उसको उसमें आना है, ठीक है। अब यहाँ पर कल्याणी जो है वो अपने भाई के लिए, मतलब उसका भाई नहीं है अभी, यहाँ पर अजीत का फ़ोन आया, उसका भाई नहीं है, तो उसने बोला कि कल्याणी क्या मैसेज छोड़ेगी अपने भाई के लिए। कल्याणी क्योंकि दिल्ली के लिए अभी जा रही है, तो उसको एक मैसेज छोड़ना है अपने भाई देव के लिए, तो उसको क्या मैसेज कैसे लिखना पड़ेगा। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, एक मैसेज फॉर्मेट आपको बनाना पड़ेगा। वो कैसे बनेगा, आपने एक बॉक्स बनाया, ठीक है, उसमें आप लिखेंगे फ्रॉम टू, टू यानी मैसेज किसको लिख रहे हैं हम, टू देव, ठीक है, ऊपर। फिर मैसेज क्या है उसका, मैसेज पूरा ये वाली लाइन आ जाएगी आपकी, क्या तुम्हें ओल्ड रियूनियन में जाना है और वो पच्चीस तारीख को होगी पाँच बजे ताज होटल पे, ये सारी चीज़ आ जाएंगी। फ्रॉम, फ्रॉम यानी किसने लिखा है मैसेज, कल्याणी, दैट्स इट. आपको इतनी सी बात लिखनी है, आपको चार नंबर मिल जाएंगे। नेक्स्ट हमारा सेक्शन सी है ग्रामर पोर्शन, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तीस नंबर में ये पोर्शन है और इसमें आपको करना कुछ नहीं होता, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है। सो यहाँ पर क्वेश्चन बोला गया है कि आपको एक कन्वर्सेशन दी गई है, उसको पढ़ना है और उसमें जो पैराग्राफ है उनको इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करके ब्लैंक्स को फिल करना है। छः नंबर में क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो ये पढ़ लेते हैं नीचे, Madhav went to a post office and requested the postal clerk to dash, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर देखिए, Madhav please give me a postal stamp for this letter. Madhav जो जाता है वो पोस्टल स्टैम्प मांगता है लेटर के लिए और I want to send it to the next village, मैं दूसरे गांव में इसको भेजना चाहता हूँ। पोस्टल क्लर्क उसको क्या बोलता है कि ये लीजिए आपके पाँच रुपये हो गए। माधव बोलता है कि तुमने मुझसे कल चेन्नई लेटर भेजने के लिए भी पाँच रुपये लिए थे और आज तो मैं लेटर शॉर्ट डिस्टेंस में भेज रहा हूँ, फिर भी पाँच रुपये ले रहे हो।
तो पोस्टल क्लर्क बोलता है एक रूल है सर कि किसी भी लेटर के एनवलप के लिए पाँच रुपये देने पड़ेंगे। माधव बोलता है मैं तुम पर भरोसा नहीं करता, मैं किसी और ऑफिस में चला जाऊंगा। यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है, Madhav went to a post office and requested the postal clerk. Madhav जो था वो पोस्ट ऑफिस में गया और क्या उसने रिक्वेस्ट करी क्लर्क से, क्या रिक्वेस्ट करी, to give him a postal stamp, to give him a postal stamp. ये चीज़ आप यहाँ पर लिखेंगे। She gave him one and said, उन्होंने उससे क्या कहा, that will be rupees five, कि वो पाँच रुपये का हो गया। माधव प्रोटेस्ट, माधव ने प्रोटेस्ट किया, dash for a letter to Chennai and the next village was only a short distance away. तो माधव ने क्या प्रोटेस्ट किया, माधव ने प्रोटेस्ट किया कि ही they charged him rupees five for yesterday letter, ठीक है। मतलब ये लाइन आपको फिर लिख देनी है, ये लाइन यहाँ पर लिख देनी है। फिर नेक्स्ट विलेज, फिर यहाँ पर क्लर्क पोलाइटली एक्सप्लेन किया, एक्सप्लेन किया that it is a rule, that it is a rule, ठीक है। माधव रिप्लाई, माधव ने क्या रिप्लाई किया, that he don't, that he doesn't believe them, और क्या बोला, मैं किसी और ऑफिस में चला जाऊंगा। तो बस यही बातें हैं, आपको थोड़ी सी पास्ट टेंस में आपको लिखनी होती हैं। Next question, complete the following paragraph by filling in the passage, filling in the blanks. For each blank there are four options, choose the most appropriate option for each blank. The first one has been done for you. छः नंबर में है ये, इसमें आपसे क्या बोला गया है कि ये एक पूरा पैसेज फॉर्म में आपसे दे दिया गया है, ठीक है, पैराग्राफ सा, और इनमें से जो ब्लैंक है ना, ये जो ब्लैंक है उनके लिए ये स्पेसेस ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इनमें से कोई एक सही ऑप्शन आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो बहुत इजी है। Global warming is an increase in the average temperature of dash earth. अब देखिए अर्थ जो है वो एक है, तो यहाँ पर क्या यूज़ होगा, एन नहीं यूज़ होगा, ठीक है, द यूज़ होगा यहाँ पर। जो भी चीज़ हमारी स्पेशल होती है और एक होती है उसके लिए द यूज़ होता है, तो यहाँ पर द आ जाएगा। It is caused by the dash in carbon dioxide, dash in carbon dioxide, तो राइज आ जाएगा इसका, राइजिंग भी नहीं आएगा, है ना, रोज़ भी नहीं आएगा, राइजेस भी नहीं आएगा, यहाँ पर राइज आ जाएगा। Levels and dash the atmosphere, in the atmosphere, तो यहाँ पर ये आंसर हो जाएगा। विच लीड्स टू, टू आएगा यहाँ पर, देखिए टू है यहाँ पर, ये रहा answer. An increase in temperature on the earth, global warming has accelerated due to massive deforestation by man, मतलब किसके द्वारा हो रही है, मैन के द्वारा, तो बाय यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। It is happening not because of a single cause but due to several causes, but ये रहा। इस तरीके से आपको सही आंसर निकाल के इसमें लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्थ क्वेश्चन, इसमें आपको रीराइट करना होता है पेयर्स को। जैसे ये जो पेयर्स दिए हुए हैं इसमें आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर बॉक्स में आ, जो है ऑप्शन दिए होंगे, पांच दिए होंगे, बट आपको तीन, तीनों के लिए तीन ही यूज़ करने हैं। द बेबी इज़ क्राइंग, बच्चा रो रहा है। शी इज़ हंग्री, वो भूखी है। बच्ची रो रही है, वो भूखी है।
तो यहाँ पर क्या यूज़ हो सकता है? बच्ची रो रही है, इफ़ का मतलब क्या होता है? अगर, अगर बच्ची रो रही है वो भूखी है, नहीं होगा, है ना। बट का मतलब होता है लेकिन, बच्ची रो रही है लेकिन भूखी है, ऐसा भी नहीं होगा। बिकॉज का मतलब होता है क्योंकि, बच्ची रो रही है क्योंकि वो भूखी है, इसका मतलब ये सही है, बिकॉज आएगा यहाँ पर। तो आप पहले ये पूरी लाइन लिख देंगे, फिर बीच में बिकॉज लगा देंगे, ठीक है, और फिर इस पूरी लाइन को उठा के इसके पीछे लिख देंगे। इस तरीके से आपको ये करना पड़ेगा। तीन नंबर में है पूरा आएगा, नीचे का आप जो है कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें यहाँ पर आपको पैसिव फॉर्म में लगा के वर्ब्स को फिल करना है, ब्लैंक्स को। A stranger sense of fear plagued him. तो ये जो है ना, यहाँ पर देखिए बहुत ही छोटी सी आसान ट्रिक है। आप ये देखिए यहाँ पर कौन सी चीज़ मिसिंग है, इस वाली लाइन में ऊपर से रिलेटेड कौन सी चीज़ मिसिंग है, बाय, ठीक है, a strange sense of fear, a strange sense of fear, plagued missing है। तो आप क्या करेंगे, वॉज लिखेंगे इस वाले ब्लैंक में, वॉज लिखेंगे और इसको सेम उतार देंगे यहाँ पर, ठीक है। इसका कैसे बनेगा, ऐसे, वॉज प्लैग्ड, ठीक है, by a stranger. The sound of creaking door nearby startled him. यहाँ पर देखिए इस लाइन में the sound of a creaking door nearby, nearby तक आप आ गए। अब स्टार्टल्ड, स्टार्टल्ड है यहाँ पर, तो आप क्या करेंगे, वॉज स्टार्टल्ड, ठीक है, इस तरीके से। नेक्स्ट यहाँ पर है everyone not to spend the night there, everybody had warned him to not to spend the night there. तो यहाँ पर क्या है, ये मिसिंग है नीचे, तो वॉज वॉर्न्ड, वॉज और वॉर्न्ड, मतलब वॉज ज़रूर लगाना है और फिर सीरीज यहाँ पर सेम हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर आपसे कंप्लीट करनी है आपको ये conversation by filling in the blanks with the correct W H questions. W H questions क्या होते हैं, व्हाट, वेयर, व्हेन, विच, ठीक है, इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं। तो छः नंबर में है ये। तो यहाँ पर आपका क्या आना चाहिए, dash is your name, what is your name, है ना, ये तो सबको पता होगा, what is your name. Dash is your home town, where is your home town, कहाँ है तुम्हारा home town. Dash dishes can you cook, which dishes can you cook, कौन से डिशेस बना लेते हो, ठीक है। Dash can you join the hotel, when can you join the hotel, when can you join the hotel. Dash will vouch for you, who will vouch for you, ठीक है। Dash did you leave his employment, why did you leave his employment, ठीक है। ये सारे आपने डब्ल्यू एच क्वेश्चंस लगा लिए। नेक्स्ट हमारा लास्ट क्वेश्चन है ग्रामर पोर्शन से। यहाँ पर आपको क्या करना है, पैराग्राफ को फिल करना है, फिल इन द ब्लैंक्स को with the suitable forms of verb, ठीक है। All baby birds are dash from eggs, bear का आपका आ जाएगा बेर, Born, B O R N, born. जो सारे बेबी बर्ड्स होते हैं वो कहाँ से आते हैं? अंडों में से ही तो निकल के आते हैं। बॉर्न का मतलब बेयर मतलब बॉर्न, बॉर्न का मतलब क्या होता है? पैदा होना। While it is in the egg the embryo dash get all the food. Get को हम गेट ही लिखेंगे यहाँ पर। All the food it dash from the yolk in the egg, it needed. आपको ये देख लेना है स्टार्टिंग में हमने पास्ट टेंस यूज़ करी है या प्रेजेंट टेंस यूज़ करी है। पास्ट यूज़ करी है तो वो फिर पास्ट में ही चलेगा, प्रेजेंट यूज़ करी तो प्रेजेंट में ही चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेक्शन, अ, डी आपका यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, लिटरेचर का है, यानी आपके बुक में से है 30 नंबर का। देखिए आपका सिर्फ बुक में से 30 नंबर का आ रहा है, बाकी जो 70 नंबर का पेपर है वो आपका या तो ग्रामर में से आ रहा है, राइटिंग में से आ रहा है या फिर आपका रीडिंग में से आ रहा है। तो आप आराम से 70 में से आ, जो है पास होने के लिए आपको 33 मार्क्स चाहिए। क्या 33 मार्क्स लाने बहुत बड़ी बात है। उनमें से जितने मैंने अभी तक ऊपर करवाए हैं क्वेश्चंस, ये बुक के क्वेश्चंस अभी तक मैंने कुछ भी नहीं करवाया है, ये देख लीजिए आप। तो 70 में से अगर आप 33 नंबर लेके आ जाएंगे आप आराम से पास हो जाएंगे। ये सारे बुक के क्वेश्चंस हैं। सो मैं अभी फ़िलहाल इनको, आ, जो है सिर्फ दिखा रही हूँ आपको, क्योंकि मैं बुक में से अभी, अ, इस, अ, पूरे इसमें नहीं, वैसे अगर आप चाहें तो इसमें भी देख सकते हैं कि पैसेज इसमें भी आते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखिए ये पैसेज है और इसमें से आपको आंसर नीचे ढूंढने पड़ेंगे, ठीक है। तो इसमें से भी आप स्कोर कर सकते हैं, मतलब ज़्यादा हार्ड पेपर नहीं आएगा, चिंता मत कीजिएगा, आप आराम से स्कोर कर पाएंगे और पास भी सभी बच्चे हो जाएंगे। सभी को ऑल द बेस्ट। यहाँ पर मैं अपनी वीडियो को एंड कर देती हूँ क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगी और आपके पास समय कम है इसको देखने के लिए। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा अपने सभी साथियों के साथ। इसके अलावा चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए थ्री एच CLASSES को। Thanks for watching.